Welcome to A to Z Infopedia channel. इस वीडियो का टॉपिक है, अब जल्द ही India में हाई क्वालिटी मोबाइल फोन बनेंगे और किफ़ायती दाम में मिलेंगे। Android, Qualcomm, Jio 5G, Google, high quality और लो कॉस्ट mobile phones. अब ये सब आपको जल्द ही मिल सकता है। रिलायंस इंडस्ट्री कंपनी की 43वीं वार्षिक आम बैठक में चेयरमैन मुकेश अंबानी और गूगल में एक इंपॉर्टेंट डील की घोषणा हुई है। इस डील के अनुसार गूगल और रिलायंस जियो एंड्रॉयड आधारित मोबाइल फोन बनाएंगे। दिलचस्प बात यह है कि जियो ने दुनिया के सबसे बड़े चिपमेकर में से एक क्वालकॉम के साथ भागीदारी की है। इसका मतलब यह समझा जा सकता है कि अब जियो स्मार्टफोन बाजार के बारे में बहुत गंभीर है। वैसे तो फीचर फोन बाजार में पहले से ही जियो की जियो फोन के साथ एक मजबूत उपस्थिति है। इसके साथ अब जियो 5G network को भी डेवलप करने वाला है। जियो ने 5G network solutions के बारे में अपने इरादों की घोषणा के साथ किफायती 5G phone के भी संकेत दिए हैं। अब जियो का नेटवर्क, क्वालकॉम का प्रोसेसर और गूगल का एंड्रॉयड यानी कि हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर और नेटवर्क, ये तीनों मिलाकर मोबाइल फोन की दुनिया में धमाका करने वाले हैं। यह बात India के लिए जितनी अच्छी है, चीन के लिए उतनी ही बुरी है। India में एंट्री लेवल और मिड लेवल के मोबाइल फोन बाजार पर xiaomi, realme, oppo, vivo जैसे चीनी ब्रांडों का कब्जा है। लेकिन अब इन स्थापित चीनी ब्रांडों के लिए बहुत बड़ी चुनौती पैदा हो सकती है। जिस तरह जियो ने टेलीकॉम सेक्टर में बड़े बदलाव कर खुद को स्थापित किया, अब मोबाइल बाजार में भी ऐसा ही कुछ देखने को मिलेगा। जियो, गूगल और क्वालकॉम का मतलब है ग्राहकों को किफायती दाम में अच्छी क्वालिटी के मोबाइल उपलब्ध कराना। India जैसे मार्केट में बिजनेस करने के लिए दो बातें बहुत जरूरी है। पहली ये कि दाम किफायती होने चाहिए और दूसरी क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए। शायद इसी वजह से जियो क्वालकॉम के साथ डील कर रही है ताकि हार्डवेयर की क्वालिटी में कोई कमी न रह जाए। एक फोन में अच्छा हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर देने के साथ अगर 5G का नेटवर्क होगा तो ग्राहकों को दूसरे ब्रांडों के फोन खरीदने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। ऐसे समय में जब चीन अपनी गलत नीतियों की वजह से भारत के साथ युद्ध के मुहाने पर खड़ा है, जिसकी वजह से देश भर में चीनी सामानों का बहिष्कार किया जा रहा है, जियो का यह कदम सराहनीय साबित हो सकता है। देश की जनता तो सरकार और सेना का साथ दे ही रही है, पर कंपनियां भी पीछे नहीं है। इससे चीन को और भी बड़ा आर्थिक झटका जरूर लगेगा। आप इस वीडियो के बारे में अपने विचार कमेंट में लिख सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक जरूर करें और ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन ऑन करें।